के जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने C G P P H T, C G P T और सी जी पी पी टी का एग्ज़ाम दिया है, उनका थर्ड राउंड का counselling जो है जल्द ही होने वाला है। आठ नवंबर को आप आपका counselling जो है स्टार्ट हो जाएगा ग्यारह बजे से और आपका ग्यारह नवंबर तक जो है counselling का लास्ट डेट है, ग्यारह नवंबर तक जो है आपका counselling चलेगा। और सबसे पहले आपका बहुत ज़्यादा डाउट आ रहा है कि सी जी डी टी वेबसाइट काम क्यों नहीं कर रहा है। जब हम सी जी डी टी के वेबसाइट में जाते हैं तो वहाँ वहाँ पर हमें जो पहले जो टैब था, आइकॉन था, वो सभी कुछ नहीं दिखा रहा है और अंडर मेंटेनेंस दिखा रहा है। और थर्ड राउंड के counselling में सिलेक्शन जो है किस तरह से होगा और हमारा रैंक जो है कम है या ज़्यादा है किस तरह से होगा। और यदि सिलेक्शन नहीं होता, कोई भी गवर्नमेंट या प्राइवेट कॉलेज में हमारा सीट अलॉटमेंट नहीं होता, तो क्या हम डायरेक्ट प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं और उनका फ़ीस कितना रहेगा, पी पी एच टी में, पी टी में, पी पी टी में कितना कितना फ़ीस रहेगा, हॉस्टल का फ़ीस कितना रहेगा, और क्या हम डी फार्म और बी फार्म में एक साथ जो है एक साथ अप्लाई कर सकते हैं counselling के लिए या नहीं कर सकते। तो सभी जानकारी के लिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना। आपके जितने भी डाउट्स हैं cg ppht को लेकर, पीटी को लेकर, पीपीटी को लेकर, सभी जानकारी और सभी डाउट्स आपके जो है पूरे क्लियर हो जाएंगे और आप जो है अच्छे से थर्ड राउंड के counselling कर सकते हैं। तो सबसे पहले ओविशन इस स्टूडेंट का यह सवाल है, दो तीन बार इन्होंने comment किया है कि सर पीटी का रिज़ल्ट देखते टाइम पासवर्ड में क्या डालना है। तो पीटी का रिज़ल्ट देखते समय मैं आपको बता दूं कि अगर आपका पासवर्ड जो है एरर आ रहा है तो आप जो है फॉरगेट पासवर्ड करके न्यू पासवर्ड जो है क्रिएट कर लीजिए। और अगर आपसे ऐसा नहीं होता तो आप जो है पीटी का जो है कट ऑफ देख लीजिए। कट ऑफ में आपको पता चल जाएगा कि कौन कौन से कॉलेज में किस किस स्टूडेंट का जो है सीट अलॉटमेंट हुआ है, उसके हिसाब से आपको पता चल जाएगा। अगर आपका अलॉटमेंट रहा रहेगा तो आपका नाम दिखाएगा, अगर अलॉटमेंट में आपका नाम नहीं दिखाता तो आपको जो है कॉलेज नहीं मिलेगा। तो आप जो है फॉरगेट पासवर्ड कर लीजिए, फिर अपना रिज़ल्ट देख लीजिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, सर सूरज पूछ रहे हैं कि सर मेरा पच्चीस सौ रैंक है पी पी एच टी में, गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा क्या, ओबीसी कैटेगरी से हूँ। तो भाई मैं आपसे यह कहना चाहता हूँ कि ओबीसी कैटेगरी वाले हो आप तो यहाँ पर बी फार्म का जो है एक हज़ार नौ सीटें खाली है और डी फार्म के लिए जो है चार सौ इक्यासी सीटें खाली हैं। तो आपका रैंक जो है पच्चीस सौ है, तो आपको कहाँ से भाई जो है गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा, क्योंकि एक हज़ार नौ सीटें बी फार्म के लिए, चार सौ इक्यासी सीटें डी फार्म के लिए, तो आपको जो है गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल पाएगा। तो आप देख लीजिए, थर्ड राउंड की counselling कर लीजिए, आशा मत छोड़िए, लेकिन गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल सकता, मैं आपको बता देता हूँ।
और राज राज साहू भाई पूछ रहे हैं कि B pharm B pharmacy offline कब से पढ़ाई होगा? तो भाई पूरा counselling का पूरा प्रोसेस जो है सत्रह, पंद्रह से सोलह नवंबर तक जो है एडमिशन होगा। और होप कि अगर चौथा राउंड का counselling भी हो तो बीस बाईस नवंबर को चौथे राउंड का counselling भी हो जाएगा। और लगभग तीस नवंबर तक जो है पूरा counselling का एडमिशन का ये सभी पूरा प्रोसेस पूरा चलता रहेगा। तो आप मान के चलिए कि एक दिसंबर से दिसंबर से ही आपका मेन जो पढ़ाई होगा वो एक दिसंबर से स्टार्ट हो जाएगा। और नमिता माही जी पूछ रही हैं कि सर सीट अलॉटमेंट के बाद हॉस्टल लेने के लिए क्या करना पड़ता है, इस पर भी एक वीडियो बनाइए। तो मैं इसी वीडियो में आपको बता देता हूँ कि जैसे कि आपको अगर सीट अलॉट हो गया, आपको अगर गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हो गया तो उसमें आपको ऑप्शन दिया रहता है कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज में यदि आप चाहती हैं तो आप गवर्नमेंट कॉलेज में आपको मिल गया है तो आप हॉस्टल में भी अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपको कोई गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिलता, आपको प्राइवेट कॉलेज में सीट जो है अलॉट हो जाता है, तो बहुत से कॉलेज होते हैं जिनके पास हॉस्टल रहता है, तो वहाँ पर हॉस्टल में आप इज़िली जो है अपने प्रिंसिपल जो होते हैं किसी भी डिपार्टमेंट के, उस डिपार्टमेंट के आप बात कर सकते हैं और हॉस्टल में जो है एडमिशन ले सकते हैं और हॉस्टल में आप रह सकते हैं। और इसके लिए कुछ क्राइटेरिया नहीं है कि आप counselling के थ्रू ही जाएंगे, जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा वहाँ पर आपको हॉस्टल रहेगा तो आपको हॉस्टल मिल जाएगा, आप अप्लाई कर लीजिए। और ये भाई साहब पूछ रहे हैं कि sir B pharmacy and D pharmacy दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं कर सकते एक ही कॉलेज में। तो भाई मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि अगर एक ही कॉलेज में बी फार्म और डी फार्म दोनों हैं और आप counselling कर रहे हैं तो उसमें दस कॉलेज का ऑप्शन रहता है। तो यदि आप एक ही कॉलेज में दो बार एक डी फार्म के लिए और एक बी फार्म के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप वो भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि उसमें डी फार्म और बी फार्म का सिलेक्ट करने का रहता है और आप दोनों का बी और डी का एक ही कॉलेज में अप्लाई करना चाहते हैं तो आप ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। और आप थर्ड राउंड के counselling आठ नंबर से स्टार्ट हो जाएगा, आप कर लीजिएगा। वही बात करते हैं C G D T website problem under maintenance, तो ये किस वजह से होता है। तो मैं आपको बता दूं कि अभी लेटरल वालों का counselling चल रहा था, फर्स्ट फेज़ का, सेकंड फेज़ का, और सभी लोग अपने डॉक्यूमेंट जो डीवीसी हैं, रजिस्ट्रेशन है, ये सभी प्रोसेस पूरा करने में लगे थे। और क्या होता है कि वेबसाइट पर ज़्यादा वर्क करने से जो है वेबसाइट जो है ओवरलोड हो जाता है। तो ओवरलोड होने के कारण जो है अभी वेबसाइट जो है कुछ दिनों से, दो चार दिनों से काम करना बंद कर दिया है और उसमें अंडर मेंटेनेंस यानी कि cgdte के वेबसाइट में जो है काम चल रहा है, वेबसाइट को सही से करने का प्रोसेस जो है हो रहा है। और ये आपका जब आठ नवंबर को आपका counselling स्टार्ट होगा तो इस दिन से 11 बजे से counselling स्टार्ट होगा, तो 8 नवंबर के आप मान के चलिए कि आपका साइट जो है सही से वर्क करने लगेगा और उसमें आपका B pharm, D pharm, P T और ppt का दिखाई देगा कि आप जो है counselling कर सकते हैं। तो आप टेंशन मत लीजिए, फ़िलहाल 2-3 दिनों में आपका जितना भी प्रॉब्लम है साइट का वो सभी प्रॉब्लम जो है सही हो जाएगा। और एक comment और आ रहा था, तो आपके जितने भी कमेंट्स हैं वो सभी कमेंट्स को मैंने आपको रिप्लाई कर दिया। अब बात करते हैं कि फ़ीस जो है कितना लगेगा। जैसे कि अगर ppht में आपको कोई गवर्नमेंट कॉलेज या प्राइवेट कॉलेज नहीं मिलता तो आपको एक प्राइवेट कॉलेज में आप एडमिशन लेंगे तो उसका फ़ीस जो है कितना रहेगा। तो एक प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए आपके फ़ीस जो है बी फार्म की बात करें तो आपका जो है बहत्तर हज़ार रुपया सालाना यानी एक साल का रहता है। और डी फार्म की बात करें तो डी फार्म का फ़ीस जो है पचपन हज़ार रहता है। तो लगभग मान के चलिए आपका ढाई लाख, दो से ढाई लाख के बीच में आपका बी फार्म कंप्लीट हो जाएगा। और डी फार्म के वहीं बात करें तो आपका जो है एक लाख बीस हज़ार के आसपास में आपका जो है डी फार्म कंप्लीट हो जाएगा। और वहीं बात करें हॉस्टल की, अगर आपको हॉस्टल में रहना है तो हॉस्टल का मान के चलिए आपके रूम का हो गया, खाना का हो गया, मेस का जितने भी आपको बहुत सारे सारे सुविधा भी दिया जाएगा, तो उनके मान के चलिए आपको पैंतीस सौ रुपये लगेगा यदि आप हॉस्टल में रहना चाहते हैं तो, क्योंकि रूम का और मेस सभी इंक्लूड रहता है। वही बात करें पीटी के लिए, अगर पीटी वाले प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन चाहते हैं तो उनका भी लगभग इतना ही है कि आपका अड़तीस हज़ार जो है सेमेस्टर रहेगा, अड़तीस हज़ार रह सकता है, या फिर कई कई कॉलेज में जो है पैंतालीस हज़ार जो है पर सेमेस्टर का फ़ीस जो है रहता है। और वहीं ppt का बात करें तो उनका उनका थोड़ा कम रहता है इनके मुताबिक। और बात करें कि यदि आपका गवर्नमेंट में हो गया तो आपको फ़ीस जो है कितना लगेगा। अगर आपका गवर्नमेंट में हो गया ppht में तो आपको जो है बहुत ही कम फ़ीस, वक्त मान के चलिए कि आपको पंद्रह से अट्ठारह, पंद्रह से बीस, अट्ठारह के बीच में आपको फ़ीस लगेगा। और पीटी में हो गया तो आपको वही नौ से बारह हज़ार के करीब, तो गवर्नमेंट में हो जाता है तो बहुत ही कम फ़ीस रहता है, जैसे कि आप सभी को तो पता ही है। और प्राइवेट में होता है तो प्राइवेट में सभी चीज़ों को इंक्लूड करके एक फ़ीस जो है डिसाइड किया जाता है। तो थर्ड राउंड का counselling जो है आठ नवंबर को स्टार्ट हो जाएगा सुबह ग्यारह बजे से। आप counselling अच्छे से कीजिए। और मैं आपसे एक बातें कहना चाहता हूँ कि आपका सबसे ज़्यादा फोकस आप प्रीफे प्रेफरेंस इस बात पर दीजिए कि मुझे अपना फ्यूचर जो है ब्राइट बनाना है, मुझे अपना फ्यूचर जो है सिक्योर करना है, एक अच्छे जॉब, एक अच्छी पोस्ट पाना है, और चाहे पढ़ना कोई भी कॉलेज में हो। तो आप सोचोगे कि पीटी वाले जैसे खास तौर पर कि मुझे जीसी बिलासपुर चाहिए, जीसी और रायपुर चाहिए, जगदलपुर चाहिए, बीआईटी दुर्ग चाहिए, अगर वो कॉलेज नहीं मिला तो तो आपका ये मोटिव रहना चाहिए कि मुझे पढ़ना तो दूसरे स्टेट में है नहीं, अपना छत्तीसगढ़ में ही पढ़ना है, तो कोई भी शहर हो, कोई भी सिटी हो, आपको वहाँ पढ़ना है। तो आप इस बात पर प्रिफेयर प्रेफरेंस अपने आप को ज़्यादा दीजिए कि मुझे पढ़ाई करना है। यह मत सोचिए कि हाई लेवल का अगर कोई अच्छे से कॉलेज नहीं मिला रायपुर में, दुर्ग में नहीं मिला तो दूसरे जगह मैं क्यों पढ़ूँगा। तो आपका मेन वही रहना चाहिए, आपके पढ़ाई पर फोकस रहना चाहिए, ना कि कॉलेज में। वही बात करें ppht और उनके लिए भी ppt के लिए, तो आप एक मेडिकल शॉप स्टार्ट करना चाहते हैं, फार्मा इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं जहाँ सिरप, कैप्सूल जितने भी मेडिसिन होते हैं उन सब का प्रैक्टिकल कराया जाता है और फार्मूला जो है तैयार किया जाता है। तो आपका कोई भी कॉलेज में अलॉट हो, आप वहाँ एडमिशन ले लीजिए, क्योंकि एक साल बहुत ज़्यादा होता है, एक साल जो है वापस जो है आने वाला नहीं, और एक साल में आप बहुत कुछ कर सकते हैं, अपने पढ़ाई को अच्छे से आप डेवलप कर सकते हैं। तो आपको कोई भी कॉलेज अलॉट हो, आप वहाँ पढ़िए, अपने पढ़ाई को सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस दीजिए। और मैं बी फार्मेसी का जितने भी सिलेबस वाला वीडियो तो अपलोड कर दिया हूँ, आपने वीडियो नहीं देखा तो आप वीडियो को देख सकते हैं, मेरे चैनल पर मैंने अपलोड कर दिया है। और जितने भी पूरा सब्जेक्ट हैं उन सब का भी वीडियो और एक एक यूनिट करके मैं अपलोड करता जाऊंगा, तो आप देख सकते हैं। और इससे आपको बहुत सारे हेल्प और आपके जितने भी प्रॉब्लम है वो सभी प्रॉब्लम जो है सॉर्ट आउट हो जाएगा। अगर मेरी बातें आपको अच्छा लगे तो एक comment कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, और आप लोग वीडियो को शेयर नहीं करते तो आप लोगों के जितने भी जूनियर हैं वो नेक्स्ट ईयर पीटी या ppht या ppt करना चाहते हैं, उन लोगों का काम आ सके, तो उन लोगों को आप जानकारी दीजिए, वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। और अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और बेस्ट विशेष आप लोगों को थर्ड राउंड के counselling के लिए। आई होप कि आप सभी लोगों का सिलेक्शन हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.